Hi everyone, nursing lecture channel के इस हिंदी वर्जन video के अंदर मैं डील करूंगी leg bones के बारे में। और ये होती है tibia and fibula, जो कि पैड होती है, राइट एंड लेफ्ट दोनों तरफ पाई जाती है। Lower limb का पार्ट बनाती है, जो कि अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम का एक पार्ट होता है। तो सबसे पहले देखेंगे हम tibia के बारे में। ये medially प्रेजेंट होती है और fibula के कंपैरिजन में ये लार्जर वेट बियरिंग बोन होती है और ये नी जॉइंट और the ankle joint के बीच में प्रेजेंट होती हैं। इस बोन का proximal expanded region medially medial condyle कहलाता है और लैटरली ये lateral condyle बनाता है। और ये मीडियल और lateral condyle फीमर के मीडियल और lateral condyle के साथ आर्टिकुलेट करते हैं और tibiofemoral joint बनाते हैं। Tibia के lateral condyle के inferiorly head of the fibula के आर्टिकुलेशन के लिए स्पेस होता है और यहाँ पे ये प्रॉक्सिमल tibiofibular joint क्रिएट करती है। दोनों कॉन्डाइल्स के बीच में एक प्रोजेक्शन होता है जिसे बोलते हैं intercondylar eminence, जिसके जरिए दोनों कॉन्डाइल्स एक दूसरे से सेपरेटेड रहते हैं। इसके प्रॉक्सिमल एंटीरियर सरफेस पे एक रफ एंड प्रोजेक्शन होता है जिसे बोलते हैं tibial tuberosity, और ये tibial tuberosity patellar ligament के लिए अटैचमेंट पॉइंट प्रोवाइड करती है। tibial tuberosity से इंफीरियरली tibia की बॉडी पे एक शार्प चोटी नुमा स्ट्रक्चर होता है जिसे एंटीरियर बॉर्डर कहते हैं, और इस एंटीरियर बॉर्डर को एक्सटर्नली आप इजीली फील कर सकते हैं। Tibia का डिस्टल मीडियल एंड एक एक्सटेंडेड प्रोजेक्शन बनाता है, इसे medial malleolus कहते हैं, जो कि टार्सल ऑफ ankle बोन के साथ में आर्टिकुलेट करता है और यहाँ पे टैलोक्रूरल जॉइंट क्रिएट करता है। और इसके डिस्टल लैटरल एंड पे एक fibular notch होती है जो कि fibula के साथ आर्टिकुलेट करने में हेल्प करती है और यहाँ पे tibiofibular joint क्रिएट करती है डिस्टली। और इस tibia की होल लेंथ के साथ में medially प्रेजेंट होती है interosseous membrane, जो कि fibula के साथ में लेंथ वाइज इसको अटैच करने में हेल्प करती है। तो इस तरीके से tibia प्रॉक्सिमली फीमर के साथ आर्टिकुलेट करती है, जो कि tibiofemoral joint क्रिएट करता है, और इसके लैटरल एंड पे ये fibula के साथ आर्टिकुलेट करती है, जो कि प्रॉक्सिमल tibiofibular joint क्रिएट करती है, और डिस्टली ये talus के साथ और fibula के साथ जॉइंट क्रिएट करती हैं और डिस्टल tibiofibular joint क्रिएट करती हैं। नेक्स्ट है fibula, और ये tibia के कंपैरिजन में थिन होती है और स्मॉलर होती है, जो कि लैटरल एस्पेक्ट पे प्रेजेंट होती हैं, पैड होती हैं। प्रॉक्सिमली fibula का हेड पार्ट Tibia के lateral condyle के इंफीरियर सरफेस से आर्टिकुलेट करता है, जो कि प्रॉक्सिमल टीबियोफिबुलर जॉइंट क्रिएट करता है। डिस्टल एंड पे fibula का प्रोजेक्शन lateral malleolus कहलाता है और ये एक्सटेंशन talus बोन के साथ आर्टिकुलेट करता है और एक ankle जॉइंट क्रिएट करता है। और डिस्टली tibia के अंदर एक fibular notch होती है और इस fibular notch के साथ में fibula आर्टिकुलेट करता है और यहाँ पे डिस्टल tibiofibular joint क्रिएट करता है। तो प्रॉक्सिमली fibula tibia के साथ आर्टिकुलेट करती है और डिस्टली fibula ankle बोन और tibia के साथ आर्टिकुलेट करती है। Fibula के एंटीरियर सरफेस पे एक लॉन्ग ग्रूव होता है जो कि कई मसल्स के लिए अटैचमेंट पॉइंट प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे हमने leg bones के बारे में देखा, tibia जो कि medially प्रेजेंट होती हैं और fibula जो कि लैटरल एस्पेक्ट पे प्रेजेंट होती हैं, और tibia के कंपैरिजन में ये स्मॉलर और थिनर होती हैं। Thank you for watching this video. Please subscribe our channel and for more lectures you can visit our site.